तो क्लास अब हम सीखेंगे हमारे सबसे पहले सब टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है Succession in Plants। तो जैसा कि अभी तक हमने सीखा है कि जो Succession है वो ड्राई हैबिटेट्स जैसे कि डेजर्ट में भी हो सकता है, या हम बात करें जो वेट एरियाज हैं जहाँ पानी बहुत ज़्यादा है, एक्वेटिक एनवायरनमेंट्स जैसे कि पॉन्ड और लेक, उनमें भी स्टार्ट हो सकता है। तो हम बात करें on the basis of nature of habitat, habitat के नेचर के हिसाब से जो इकोलॉजिकल Succession है Plants का वो तीन तरीके का हो सकता है। एक होता है हाइड्रार्क, जिसमें हम बात कर रहे हैं जो Succession है वो वेटर एरियाज में होता है जहाँ पानी ज़्यादा होता है। उसके बाद आता है मेजार्क, जो कि मीडियम एनवायरमेंटल कंडीशंस होती हैं। और एक होता है ज़ेरार्क, जो कि ड्राई हैबिटेट्स जैसे कि डेजर्ट में होता है। तो ओवरऑल हम ये बोल रहे हैं कि जो हाइड्रार्क में Succession स्टार्ट होता है वो आ जाता है एक इक्विलिब्रियम यानी मेजिक कंडीशन में। मेजिक का ये मतलब है कि ना ही ज़्यादा वेट एरिया है और ना ही ज़्यादा ड्राई एरिया है। उसी तरीके से जो ज़ेरार्क Succession है उसमें हम ये बोल रहे हैं कि उसमें Succession होके वो वापस मेजिक कंडीशन में हो जाता है। मेजिक वापस से यानी इक्विलिब्रियम कंडीशन, ना ज़्यादा ड्राई ना ज़्यादा वेट। तो अगर हम बात करें कि सीरीज ऑफ Succession जो हो रही है, जो प्रोग्रेस कर रही है, वो हाइड्रार्क कंडीशन से प्रोग्रेस करती है मेजार्क यानी मेजिक कंडीशन में, और इसी तरीके से जो ज़ेरार्क वाली है वो आगे प्रोग्रेस करती है वापस मेजिक कंडीशन में। तो ओवरऑल जो हाइड्रार्क और ज़ेरार्क है वो दोनों मिलके कहीं ना कहीं मेजार्क कंडीशन तक प्रोग्रेस करते हैं। तो सबसे पहले हम सीखेंगे हाइड्रार्क कंडीशन के बारे में। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ऐसे एरियाज हैं जहाँ पानी बहुत ज़्यादा है। तो जब Succession एरियाज में हो रहा है जहाँ पर पानी बहुत ज़्यादा है तो उस Succession को हम बोलते हैं हाइड्रार्क Succession, जैसे कि स्वॉम्प्स, पॉन्ड्स एंड लेक्स। इसी तरीके से अगर हम फीचर्स की बात करें हाइड्रार्क Succession की, तो जो सबमर्ज प्लांट स्टेज है यानी जो हाइड्रिक हाईली वेट कंडीशन है वो आगे जाके कन्वर्ट हो जा रही है मेजिक कंडीशन में यानी मीडियम वाटर कंडीशन में, जैसे कि फॉरेस्ट। इसके बाद हम बात करेंगे ज़ेरार्क Succession के बारे में। जैसा कि हमने सीखा कि जो ज़ेरार्क Succession है वो ड्राई एरियाज में होता है जहाँ पर पानी बहुत कम होता है, और जो इसकी सीरीज प्रोग्रेस करती है वो ज़ेरिक से मेजिक कंडीशन की तरफ प्रोग्रेस करती है। तो अगर हम फीचर्स ऑफ ज़ेरार्क Succession की बात करें तो एग्जाम्पल जैसे कि हमने देखे थे ज़ेरार्क के सैंड ड्यून्स और सॉल्ट डेजर्ट, जो कि बहुत ज़्यादा ड्राई कंडीशंस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये आगे जाके कन्वर्ट हो जाते हैं मेजिक कंडीशन में यानी मीडियम वाटर कंडीशन में, जैसे कि फॉरेस्ट।
तो जो ज़ेराक Succession है वो ओरिजिनेट हो रहा है एक्सट्रीम ड्राई सिचुएशंस में, जैसे कि सैंड डेजर्ट हो गया, सैंड ड्यून्स हो गया या सॉल्ट डेजर्ट। तो अगर हम बात करें इन दोनों टाइप के Succession में जो सबसे पहले स्पीशीज इन्वेड करती है वो होती है लाइकेंस, मॉसेस और ग्रासेस, और इन्हीं स्पीशीज को हम नाम देते हैं पाइनियर स्पीशीज। ऐसी स्पीशीज जो सबसे पहले बेयर एरिया को इन्वेड कर रही है, वहाँ पर सबसे पहले ग्रो कर रही है, उसे हम बोल रहे हैं पाइनियर स्पीशीज।